तो दोस्तों अभी अभी मेरे पास ये न्यूज़ आई है, इनफैक्ट शायद आज ही हुआ है ये, बट मुझे पता भी थोड़ी देर पहले चला है कि एक गौरव शर्मा करके एक यूट्यूबर है, बहुत बड़े यूट्यूबर है, कुछ चार एक मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं उनके, गौरव जोन नाम का चैनल है उनका। उनको पुलिस ने आज जो है गिरफ़्तार किया है because उनके एक वीडियो में ये देखा गया है कि उनका एक छोटा सा जो है डॉग है, डॉलर नाम है शायद उनका, उनको उन्होंने नाइट्रोजन या बलून में बांध के जो है उड़ाने की कोशिश करी है। उड़ा भी है शायद डॉग। अगर आप इस फुटेज को देखें तो आपको दिखेगा कि डॉलर जो है actually he lifts off the car. तो गाड़ी में इन्होंने बलून में बांध के डॉलर को उड़ाने की कोशिश करी और कहीं ना कहीं जो है ये एनिमल राइट्स के अगेंस्ट है, एनिमल लॉज के अगेंस्ट है, जिसकी वजह से जो है पुलिस में शायद इनकी कंप्लेंट हुई। मुझे डिटेल में नहीं पता, बट जो जो वीडियो बनाने का, ये वाले वीडियो बनाने का रीज़न ये है मेरा कि दोस्तों आप अगर कुछ भी वीडियो बनाते हो या यूट्यूब पे या Instagram पे या कहीं पे भी अगर आप कुछ भी वीडियो बनाते हो जिसमें आप अपने ओपिनियन देते हो या किसी भी चीज़ के बारे में बोलते हो, तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा आप क्या बोल रहे हो और किसके लिए बोल रहे हो या क्या किस तरीके की जो है आप इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहे हो। Because कई बार ये देखा गया है, ये पहला केस नहीं है, पहले भी ये हो चुका है कि कोई यूट्यूबर के ऊपर केस हुआ है या वो गिरफ़्तार हुए हैं या किसी न किसी इश्यूज़ में फंसे हैं। तो ये पहला केस नहीं है कि एक यूट्यूबर ऐसे प्रॉब्लम में आए हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कुछ बोलते हो किसी के लिए, किसी के अगेंस्ट या अपना ओपिनियन भी देते हो, तो ध्यान रखिएगा कि अथॉरिटीज़ जो हैं वो देखती हैं और कहीं ना कहीं से उनके पास ये न्यूज़ पहुंच जाती है। Because एक वीडियो जब वायरल होती है तो वो कई लोगों के पास पहुंचती है, लाखों करोड़ों लोग उसको देखते हैं। और गौरव जोन जैसे यूट्यूबर फॉर एग्जांपल, ये बहुत ही बड़े पहुंचे हुए यूट्यूबर हैं, तो इनकी रीच जो है वो बहुत ज़्यादा होगी। तो कहीं ना कहीं से पुलिस वालों को पता चला या किसी ने जो है कंप्लेंट करी, जिसकी वजह से वो जो है अभी अरेस्ट हुए हैं। अब क्या केस चलता है उनके ऊपर, क्या धाराएं लगती हैं, उन डिटेल में ना जाते हुए I would like to keep this video very short और वेरी सिंपल कि आप लोग अगर फ्यूचर में भी कोई वीडियो बनाते हो या फॉर एग्जांपल मैं भी जैसे व्लॉग्स बनाता हूँ या जनरली वीडियोस बनाता हूँ, तो मैं ख्याल हमेशा रखता हूँ कि किसी के अगेंस्ट इस तरीके से ना बोला जाए कि उसको पर्सनली हर्ट हो या किसी तरीके से मैं भी प्रॉब्लम में फंसूँ। तो ये एक बहुत ज़रूरी है because दोस्तों आजकल हर कोई जो है यूट्यूब पे है और यूट्यूब पे नज़र है अथॉरिटीज़ की, लॉ मेकर्स की, कि कुछ भी ऐसे अनशंट या उल्टे पुल्टे काम यूट्यूब के थ्रू या कोई भी ऐसे you know social media apps के थ्रू ना हो।
वरना शायद कहीं ना कहीं हमको तो प्रॉब्लम होगी ही, बट कल कल को ऐसा ना हो कि ऐप्स भी जो है ये बंद हो जाए, जैसे अभी Instagram और Twitter का होने वाला था, वो दूसरा केस था, बट कहीं ना कहीं आ, ऐसा एक कहते हैं ना जिसको तलवार लटकती रहती है सर पे, तो हमको हम जो हैं we are the content creators, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अगर कुछ भी पुट आउट कर रहे हैं इंटरनेट पे तो वो जो है एक आ, आ, सोच समझ के और प्रॉपरली रिसर्च करने के बाद ही हम किसी भी चीज़ को इंटरनेट पे डालें। ऐसे सुनी सुनाई बातों पे या जस्ट जनरली डालने के लिए डाल दें, वो जो है कहीं ना कहीं हमारे ऊपर ही उल्टा आ जाता है। तो आप लोग जो भी ये देख रहे हैं, if you are a young crowd, if you are a mature crowd, doesn't matter, आप बच्चे हो, बड़े हो, बुज़ुर्ग हो, कोई भी हो, ये ध्यान में रखना है हमको आज से, अभी से। अगर आप लोग अब से ध्यान में नहीं रखते थे अब तक, तो आज से ये पल्ले, ये गांठ, ये बांध लीजिए कि आगे से जो है आप कुछ भी अपलोड करें इंटरनेट पे, चाहे वो फ़ोटो हो, चाहे वो वीडियो हो, चाहे आप टेक्स्ट स्टेटस मैसेज में कुछ भी लिख रहे हो, ध्यान से सोच समझ के पोस्ट या पब्लिश या जो भी आप बटन हो वो पुश करने से पहले दस बार सोचना है कि क्या मैं जो बना रहा हूँ, क्या मैं जो लिख रहा हूँ, क्या वो सही है, वन। दूसरी चीज़, क्या मैंने रिसर्च करी हुई है इस बारे में, थ्री, क्या इस चीज़ से किसी को गलत इम्पैक्ट पड़ सकता है, एंड फोर, क्या ये चीज़ घूम के उल्टा मेरे पे ही पड़ सकती है, कहीं मैं फंस ना जाऊं, कहीं मैं कुछ इलीगल काम ना कर लूं। तो आ, ये जो हुआ है ये सारा case, this is again a reminder कि अगर आप कुछ कर रहे हो ऑनलाइन तो ये मत सोचिए कि मैंने ऑनलाइन डाल दिया, बात ख़त्म हो गई, रात गई बात गई। नहीं, जब आप ऑनलाइन कोई चीज़ डालते हो तो वो वहीं रहती है, चाहे आपके बाद आप डिलीट भी कर दो तो कहीं ना कहीं कंपनीज़ के सर्वर्स में वो वीडियोस या वो डेटा रह जाता है। अब गौरव जोन ने वो वीडियो जो है अपने डॉग की डॉलर की डिलीट ज़रूर कर दी थी, बट कहीं ना कहीं I am sure वो that will be presented as an evidence in the court of law, जिसके लिए उनके ऊपर आगे केस चले, क्या चले, कौन सी धारा लगे, वो टेक्निकली लीगली तो वही जाने जिन्होंने उनको गिरफ्तार किया है या जिन्होंने उनके ऊपर केस चलाया है। तो बस मेरा कहने का ये मतलब है यार कि अगर आप कुछ भी कर रहे हो online, make sure that you are well behaved, well know knowledgeable आप इस चीज़ में हो, उसके बाद ही आगे जाके उस चीज़ के बारे में बात करिए, चाहे कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना हो। ठीक है, समझ गए हैं? बस इतना ही मुझे कहना था। Since you guys are my family, मैंने हमेशा आप लोगों को अपना परिवार बोला है, इसलिए ये चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है कि लॉ क्या कहता है, और लॉ के हिसाब से अगर आप कुछ भी उल्टा पुल्टा ऑनलाइन करते हैं तो IT act के तहत आप पे ज़रूर केस हो सकता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस वाले वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा।
आप लोग अपना ध्यान रखिए, क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं ऑनलाइन, उसका और भी ज़्यादा आपको ध्यान रखना है, उस चीज़ को लेके एकदम सख्त होना है और सोच के समझ के जो है एक के बाद एक आपको आगे स्टेप्स लेने हैं। खुश रहिए, मस्त रहिए और मिलता हूँ बहुत जल्द एक और नए वीडियो में। नमस्ते।